नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों, देश में Petrol और Diesel के दाम में रविवार को 60 पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी की गई है। ये बढ़ोतरी बयासी दिनों के बाद की गई है, क्योंकि इससे पहले तेल कंपनियां हर दिन कीमतों का निर्धारण करती थीं। delhi में Petrol की नई दर इकहत्तर रुपये छियासी पैसे हो गई है, जबकि शनिवार को एक लीटर की कीमत इकहत्तर रुपये छब्बीस पैसे थी, जबकि diesel के दाम उनहत्तर रुपये उनतालीस पैसे से बढ़कर उनहत्तर रुपये निन्यानवे पैसे हो गए हैं। सरकारी तेल कंपनी के अधिकारी ने समाचार एजेंसी पीटीआई को बताया कि पहले हर दिन के हिसाब से मूल्य निर्धारित होते थे, अब उसे फिर से शुरू कर दिया गया है। तेल कंपनियां पहले नियमित तौर पर एफटीएफ और एलपीजी कीमतों का निर्धारण करती थीं, लेकिन 16 मार्च के बाद यह बंद था। लॉकडाउन के कारण Petrol Diesel की कीमतों में कोई बढ़ोतरी नहीं हो रही थी। इसका कारण यह था कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेल के दाम काफी गिर गए हैं। सरकार ने इससे पार पाने के लिए Petrol और Diesel की एक्साइज ड्यूटी पर प्रति लीटर तीन रुपए की वृद्धि की थी। बीते छह मई को सरकार ने Petrol पर दस रुपए और Diesel पर तेरह रुपए एक्साइज ड्यूटी बढ़ाई थी। हालांकि तेल कंपनियों ने इसका बोझ खरीदारों पर नहीं डाला, क्योंकि पूरे देश में लॉकडाउन की वजह से खर्च की परेशानी बढ़ी हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेल की कीमतों में जो भारी गिरावट दर्ज हुई है, तेल कंपनियों ने एक्साइज ड्यूटी को इससे पाटने का फैसला किया था। तेल कंपनियों ने यही तरीका अल्ट्रा क्लीन बी एस सिक्स ईंधन पर भी अपनाया, जिसमें एक अप्रैल को इस पर एक रुपये प्रति लीटर की वृद्धि की गई थी। मुंबई और कोलकाता में Petrol की दर उनसठ पैसे बढ़ाई गई है। मुंबई में Petrol अब अड़सठ रुपये इक्यानवे पैसे और कोलकाता में तिरसठ रुपये उन्यासी पैसे प्रति लीटर मिलेगा। चेन्नई में तिरपन पैसे की बढ़ोतरी के साथ Petrol की दर छिहत्तर रुपये सात पैसे हो गई है। मुंबई में Diesel की दर में अट्ठावन पैसे की बढ़ोतरी की गई है।